निर्गमन के किताब उन्निस वे अध्याय पांच्वा वचन एक्सड़स चैप्टिन 19 वर्स 5 इसलिए अब यदी तुम निश्चे मेरे मानोगे और मेरे वचन का पालन करोगे तो सब लोगों में से तुम ही मेरा निश्दन ठहरोगे और समस्त पृत्वी तो मेरी है मेरी परमेश्र की प्रिय लोगों आज ये परमेश्र का वचन हम से ये कहता है कि हम परमेश्र के बातों को माने परमेश्र के सुने और जब हम परमेश्र को मान कर उसको सुनेंगे और उसके वचनों को पालन करेंगे तो परमेश्वर अपना निजधन आमे ठहराएगा क्योंकि ये पूरा समस्त पृत्वी परमेश्वर का है मेरे परमेश्वर के प्रिये लोगो आज ये सुभा परमेश्वर का बचन छेतावनी के रूप में आ रहा है और कहता है कि अम परमेश्वर का ही सुने क्यों न हम आज निर्नाइले और परमेश्र का अम सुने आईए अम प्राथना करें आकाश और पृत्वी के निर्वान करता धन्यवाद देते हैं प्रभू आपकी स्तुति करते हैं आपकी नाम की महिमा करते हैं प्रभू प्रभुजी आपका वचन आज अमे स्मरन दिला रहा है कि आपका अमे सुनना है और आपके वचनों को मानना है प्रभुजी पूरा संसार और पृतवी के सारे चीजें आपके हैं हम आपके हैं आप अमारे हैं इस पर हम विश्वास करते हैं आज पूरा दिन तेरा बातों को सुनकर, तेरे वच्चनों को पालन करने के लिए सहायता कर, धन्यबाद अपने प्रातना सुना, येश्यू के नाम से, आमें. आमें.